अगर आप भारत में रहते हैं और कोरोना वायरस को लेकर कहीं ना कहीं आपके दिमाग में बहुत जहर और भ्रम व्हाट्सएप और फेसबुक ने भर दिया है तो आपको ये वीडियो को आखिरी तक ज़रूर देखना चाहिए, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको कोरोना वायरस को लेकर बहुत ज़रूरी नौ बातों के बारे में बताने जा रहा हूँ। इसके साथ ही साथ मैं आपको ये भी बताऊंगा कि अगर कोरोना वायरस से बचने के लिए आपको कुछ सैनिटाइजर्स या फिर मास्क खरीदना हो तो वो आप कहां से खरीद सकते हैं और किस ऐप की मदद से आप बहुत सारा कैशबैक भी पा सकते हैं। कोरोना वायरस या कोविड 19 के संक्रमण के तीन नए मामले सामने आने के बाद से भारत में इससे प्रभावित लोगों की कुल संख्या छह हो गई है। पिछले साल चीन में बड़े पैमाने पर फैली यह बीमारी अब पूरी दुनिया के लिए चिंता का विषय बन गई है। भारत भी इसे लेकर हाई अलर्ट पर है। कोविड 19 की काफ़ी चर्चा हो रही है। सोशल मीडिया और व्हाट्सएप ग्रुपों पर भी बहुत कुछ शेयर किया जा रहा है। इनमें से कुछ बातें सच हैं और कुछ भ्रामक। इसलिए हमारे इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं भारत में कोरोना वायरस से जुड़ी ऐसी नौ बातें जिसकी जानकारी आपको होना चाहिए। सबसे पहली बात है कि भारत में कोरोना वायरस की स्थिति क्या है। अभी तक भारत में छह मामले पॉजिटिव पाए गए हैं। मंडे को दो नए मामलों की पुष्टि हो चुकी है। पिछले साल तीन मामले केरल में पाए गए थे। सभी का इलाज हो चुका है और उन्हें घर भेज दिया गया है। ये तीनों चीन से वापस भारत लौटे थे। दो नए मामलों में से एक दिल्ली का है और दूसरा तेलंगाना का और एक जयपुर का। तीनों को एकांत में रखा गया है और इलाज किया जा रहा है। दिल्ली वाले मरीज ने हाल ही में Italy की यात्रा की थी और तेलंगाना वाला शख्स दुबई से लौटा था। अभी कोरोना वायरस के तेईस और सैंपलों की रिपोर्ट आना बाकी है। सोमवार को दिल्ली में हुई प्रेस कॉन्फ्रेंस में केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री हर्षवर्धन ने जानकारी दी कि इस मामलों को लेकर उच्च स्तर पर निगरानी रखी जा रही है। दोस्तों, वीडियो के बीच में मैं आपको बताना चाहूंगा कि अगर आप लोग ऑनलाइन शॉपिंग करते हैं और अमेजॉन, फ्लिपकार्ट, मिंत्रा और स्विगी जैसी वेबसाइट्स यूज़ करते हैं तो आप सबको कैश करो ज़रूर यूज़ करना चाहिए। कैश करो एक ऐप और वेबसाइट है जो आपको हर ऑनलाइन शॉपिंग पर मैसिव कैशबैक्स और रिवार्ड्स देता है। किसी भी वेबसाइट पर डायरेक्टली जाने के बजाय कैश करो पर आओ और वहां से किसी भी वेबसाइट पर जाओ और नॉर्मली शॉप करो। डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से कैश करो पर अपना अकाउंट बनाओ और कोई भी वेबसाइट सिलेक्ट करो, जैसे मैं अमेजन सिलेक्ट कर रहा हूं। फिर ऑरेंज बटन पर टैप करके फिर विजिट रिटेलर पर टैप करो। इससे आप सीधा उस वेबसाइट पर पहुंच जाओगे। बस अब जैसे आप यूजुअली शॉपिंग करते हो वैसे करो। पेमेंट करने के बाद आप कैश करो में माय अर्निंग्स सेक्शन में अपना कैशबैक चेक कर सकते हो।
जब आपका कैशबैक कंफर्म हो जाएगा तो आप उसे सीधा अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र कर सकते हो या उसे अमेजॉन गिफ्ट वाउचर में कन्वर्ट कर सकते हो। कैश करो से आप 1500 प्लस वेबसाइट्स पर शॉपिंग कर सकते हो। कैश करो आपको शॉपिंग करने के फ्री पैसे दे रहा है। अभी डिस्क्रिप्शन के पहली लिंक से कैश करो पर अपना अकाउंट बनाओ और कम से कम एक ट्रांजेक्शन तो करके देखो। मेरी लिंक से साइन अप करने पर आपको फर्स्ट परचेस पर पच्चीस रुपए एक्स्ट्रा भी मिलेगा। अब वापस आते हैं वीडियो पर कि आखिर वायरस को फैलने से रोकने के लिए क्या कर रहा है भारत। भारत ने कई कदम उठाए हैं। भारत ने मुख्य और छोटे हवाई अड्डों और बंदरगाहों में स्क्रीनिंग करने का ऐलान किया था। जमीनी सीमाओं पर भी स्क्रीनिंग सिस्टम लगाए गए हैं। सोमवार को केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री ने कहा कि कोरोना वायरस से संक्रमित 12 देशों से भारत आ रहे यात्रियों की एयरपोर्ट पर स्क्रीनिंग हो रही है। शुरू में चीन, सिंगापुर, थाईलैंड, हांगकांग, जापान, दक्षिण कोरिया के यात्रियों की स्क्रीनिंग की जा रही थी। अब Vietnam, Indonesia, Malaysia, Iran, Italy और नेपाल से आ रहे यात्री भी स्क्रीन किए जा रहे हैं। खास पुलों के माध्यम से इन देशों से आ रहे यात्रियों को स्क्रीनिंग के लिए ले जाया जाता है। अब यह व्यवस्था 21 अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डों में है। डीजीसीए ने कहा है कि सभी एयरलाइंस को निर्देश किया गया है कि वे संक्रमित देशों से आने वाली उड़ानों में जागरूकता लाने वाली घोषणाएं करें और हिदायतों का सख्ती से पालन करें। अभी तक 21 हवाई अड्डों पर साढ़े पाँच लाख से अधिक लोगों की स्क्रीनिंग की जा चुकी है। भारत में 12 मुख्य और पैंसठ छोटे बंदरगाहों में अब तक 12,000 से ज़्यादा लोगों की स्क्रीनिंग की गई है। अन्य देशों के साथ लगती जमीनी सीमाओं पर भी स्क्रीनिंग की व्यवस्था की गई है। उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, बिहार, पश्चिम बंगाल और सिक्किम में 11 लाख से ज़्यादा लोगों की स्क्रीनिंग की गई है। इन सीमाओं से लगते 3000 से ज़्यादा गांवों को मॉनिटर किया जा रहा है। अब बात उठती है कि भारतीयों को यात्रा करने से जुड़ी क्या हिदायतें दी गई हैं। भारत ने एक ट्रेवल एडवाइजरी जारी की है। चीन और ईरान के लिए सभी वीज़ा रद्द कर दिए गए हैं। सरकार ने Italy, कोरिया और सिंगापुर जाने को लेकर भी दिशा निर्देश जारी किए हैं। सरकार हालात को देखते हुए अन्य देशों को लेकर भी ऐसे कदम उठा सकती है। अधिकारियों का कहना है कि भारतीय दूतावास यात्रा से जुड़े नियमों को लेकर लगातार अन्य देशों के संपर्क में है। सरकार ईरान और Italy की सरकारों के साथ मिलकर अपने नागरिकों को निकालने की योजना बना रही है। स्वास्थ्य मंत्री ने अपील की है कि जिन देशों में कोरोना वायरस की मौजूदगी पाई गई है, उन देशों की यात्रा अगर हो सके तो टाल देना चाहिए। सवाल यह है कि क्या भारत इसके व्यापक रूप से निपटने के लिए तैयार है? भारत में कोरोना वायरस के संदिग्ध मामलों की पुष्टि के लिए 15 लैब्स हैं, मगर एक दो दिन में 19 और लैब्स काम करना शुरू कर देंगी।
स्वास्थ्य मंत्रालय के अधिकारियों का कहना है कि वे ज़रूरत पड़ने पर 50 लैब्स शुरू करने के लिए तैयार हैं। दिल्ली के पास छावला में आईटीबीपी के एक परिसर में क्वारंटाइन सेंटर यानी लोगों को अलग से निगरानी में रखने के लिए केंद्र बनाया गया है। यहाँ चीन के वुहान से लाए गए 112 और जापान से लाए गए 124 लोग रखे गए हैं। अभी तक 25,000 से ज़्यादा लोगों को घर पर रहने के लिए कहा गया है। एक हेल्पलाइन नंबर भी जारी किया गया है zero double one two three nine seven eight zero four six. सवाल ये उठता है कि भारत में संक्रमित व्यक्ति की पहचान कैसे होती है? भारत में हवाई अड्डों, बंदरगाहों और सीमाओं पर स्क्रीनिंग की जा रही है। यहाँ स्वास्थ्य विभाग के अधिकारी तैनात किए गए हैं। बारह देशों से आ रहे यात्रियों को एक सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म दिया जाता है, जिसमें उन्हें जानकारियां भरने को कहा जाता है। फिर थर्मल स्कैनर के माध्यम से चेक किया जाता है कि कहीं उन्हें बुखार तो नहीं है। जिन्हें बुखार होता है उन्हें डॉक्टर के पास ले जाया जाता है और फिर उनकी ट्रेवल हिस्ट्री का ब्यौरा दर्ज किया जाता है और ब्लड सैंपल लिया जाता है। इसके बाद उन्हें गंभीरता के आधार पर एकांत में बनाए गए वार्ड में भेजा जाता है। जिन्हें बुखार नहीं होता उन्हें अगले चौदह दिन के अंदर कोई भी लक्षण मिलने पर नज़दीकी अस्पताल में संपर्क करने के लिए कहा जाता है। सवाल ये उठता है कि इसके प्रारंभिक लक्षण क्या है? बुखार, खांसी, सांस लेने में दिक्कत या इनमें से कोई भी या ये सभी लक्षण हो सकते हैं। गंभीर मामलों में निमोनिया और सांस लेने में बहुत ज़्यादा मुश्किल हो सकती है। कुछ दुर्लभ मामलों में इसका संक्रमण जानलेवा भी हो सकता है। इसके लक्षण सामान्य सर्दी जुकाम जैसे होते हैं, इसलिए टेस्ट करवाना ज़रूरी होता है ताकि पुष्टि हो सके कि संक्रमण कोरोना वायरस यानी कोविड नाइन्टीन का ही है। सवाल उठता है कि हम कैसे सुरक्षित रह सकते हैं। लगातार हाथ धोते रहें और ज़रूरत पड़े तभी किसी शख्स के शारीरिक संपर्क में आएं। स्वच्छता बनाए रखना बहुत महत्वपूर्ण है। भीड़ भाड़ वाले इलाकों से बचें। आप मास्क भी पहन सकते हैं। छींकते या खांसते समय अपने चेहरे को ढककर रखें। अगर आपको शक है कि आप में कोई ऐसा लक्षण है तो नज़दीकी अस्पताल में जाएं। एक आखिरी सवाल कि क्या आपको मास्क पहनना चाहिए? अगर आपको सांस लेने से जुड़ी कोई दिक्कत है, आप छींक रहे हैं या खांसी है तो मास्क पहनने की सलाह दी जाती है ताकि बाकी लोग सुरक्षित रहें। अगर आपको कोई ऐसे लक्षण नहीं है तो मास्क पहनने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप मास्क पहन रहे हैं तो इन्हें सही ढंग से पहनना और इनका सही ढंग से निपटाना करना ज़रूरी है ताकि संक्रमण को फैलने से रोका जाए। सिर्फ मास्क पहन लेने से ही इन्फेक्शन फैलने से नहीं रुकता। साथ ही आपको लगातार हाथ धोने होंगे, छींकते और खांसते समय मुंह ढकना होगा और जुकाम जैसे लक्षणों से जूझ रहे व्यक्तियों के ज़्यादा करीब जाने से बचना होगा। दूसरा सवाल है कि भारत में नए मामलों के बारे में आपको क्या पता है?
दिल्ली में संक्रमित पाए गए केस को लेकर अधिक जानकारी उपलब्ध नहीं है। बस इतना ही पता है कि यह शख्स Italy से लौटा है। इस शख्स ने खुद अपनी स्थिति की जानकारी दी और फिर उसका इलाज शुरू हुआ। तेलंगाना में पाए गए केस के बारे में वहां के स्वास्थ्य मंत्री ने कहा कि 17 फरवरी को इसने दुबई की यात्रा की। वह हांगकांग के सहयोगियों के साथ काम कर रहा था। ये शख्स कोरोना वायरस संक्रमण के संदिग्ध लक्षण महसूस करने पर एक निजी अस्पताल में गया। वहां से उसे सरकारी अस्पताल में भेज दिया गया। उसे अभी अलग थलग रखा गया है, जहां उसका इलाज किया जा रहा है। ये मरीज एक बस के जरिए बेंगलुरु से हैदराबाद आया था। मंत्री ने बताया कि बस के सभी 27 यात्रियों और उनके परिजनों का टेस्ट किया जा रहा है। Italy से लौटे एक अन्य शख्स के सैंपल राजस्थान से जांच के लिए पुणे भेजे गए हैं। दोस्तों, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ फेसबुक और व्हाट्सएप पर ज़रूर शेयर करें। इस तरह के और भी वीडियोस पाने के लिए V for Vinnovative को ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन ज़रूर दबाएं।